नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel helping hand forever पर। दोस्तों, Hindustan construction company limited company अपने शेयरधारकों के लिए Rights Issue ला रही है, तो इस Rights Issue में जो है आपको यहाँ पर अपडेट दे देता हूँ। तो अगर हम Rights Issue का साइज़ देखें तो लगभग सोलह करोड़ छियासठ लाख छियासठ हज़ार छः सौ छियासठ शेयर का जो ये Rights Issue होने जा रहा है। अमाउंट वाइज देखें तो लगभग 350 करोड़ का ये जो है Rights Issue है। इसके लिए जो रिकॉर्ड डेट रखी थी वो रखी थी 16 मार्च 2024 की। तो 16 मार्च तक जिन भी शेयरधारकों के पास इसके शेयर रहे होंगे वो इस Rights Issue के लिए एलिजिबल रहेंगे और उन्हें जो है राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट कर दिए जाएंगे। तो किस रेशो में राइट एंटाइटलमेंट्स यहाँ पर रखे गए थे, तो thirteen is to one one eight यानी कि तेरह अनुपात एक सौ अठारह का यहाँ पर रेशो रखा गया था। तो हर 118 शेयर पर 13 राइट एंटाइटलमेंट्स मिलेंगे जो भी एलिजिबल शेयर धारक यहाँ पर रहेंगे। प्राइस जो रखा गया है वो इक्कीस रुपये पर राइट शेयर का रखा गया है और ये पूरा का पूरा जो अमाउंट है इक्कीस रुपये वो at the time of application, क्योंकि ये एक fully paid up right issue है, तो जब आप एप्लीकेशन करेंगे राइट शेयर के लिए तो ये इक्कीस रुपये पर राइट शेयर आपको जो है पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो राइट एंटाइटलमेंट्स आपको अलॉट हुए हैं वो राइट शेयर मत समझिएगा कि वही राइट शेयर आपको अलॉट हो गए हैं। आपको जो है एप्लीकेशन करनी होगी, जितने भी राइट एंटाइटलमेंट्स आपको अलॉट हुए हैं उतने राइट शेयर्स के लिए आप एलिजिबल हैं। जितने भी शेयर्स के लिए आप एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो एसबा के थ्रू, तो ऑनलाइन एसबा के थ्रू या फिर ऑफलाइन, दोनों के जरिए आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन के लिए अगर आपको करना है तो आप अपने नेट बैंकिंग पे लॉगिन करिएगा, वहाँ पर ऐप एसबा का ऑप्शन आएगा। जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन का वहाँ पर Rights Issue का जो है ऑप्शन रहेगा, उस पर क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज किसी भी सेल्फ सर्टिफाइड सिंडिकेट बैंक जाकर एसबा का जो फिजिकल फॉर्म है वो फिल करके भी आप जो है यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हैं। इशू ओपन हो रहा है 26 मार्च 2024 को और क्लोज होगा 5 अप्रैल 2024 को। तो जो भी एलिजिबल शेयर धारक हैं वो अगर इस Rights Issue के लिए एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो वो 26 मार्च से लेकर 5 अप्रैल तक जो है यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हैं। अब जैसे ही Rights Issue ओपन होता है तो इसके राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाती है। तो जो राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग चलेगी वो 26 मार्च से लेकर 2 अप्रैल तक चलेगी। तो जो रिनंसिएशन यानी कि राइट एंटाइटलमेंट्स रिनंसिएशन का जो लास्ट डेट है वो 2 अप्रैल है। तो राइट एंटाइटलमेंट्स की जो ट्रेडिंग चलेगी वो 2 अप्रैल तक ही चलेगी। तो 26 मार्च से लेकर 2 अप्रैल तक राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग चलेगी, बट आप जो एप्लीकेशन है वो 5 अप्रैल तक कर सकते हैं। अब उसके बाद अगर हम कुछ अन्य महत्वपूर्ण डेट देखें तो अलॉटमेंट कब तक हो जाएगा, तो जो भी इसके लिए अप्लाई करेंगे राइट शेयर्स के लिए उन्हें 16 अप्रैल 2024 तक जो है अलॉटमेंट की टेंटेटिव डेट है वो अलॉटमेंट हो जाएगा। क्रेडिट की जो एक्सपेक्टेड डेट है वो 18 अप्रैल 2024 की है और जो लिस्टिंग एक्सपेक्टेड है इन शेयर्स की वो 19 अप्रैल 2024 तक हो सकती है। अगर हम स्टॉक का करंट मार्केट प्राइस देखें तो अभी इसने तैंतीस रुपये नब्बे पैसे पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे क्लोजिंग दी है, तो तैंतीस रुपये नब्बे पैसे के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। और जो इशू प्राइस रखा गया है वो रखा गया है इक्कीस रुपये का। तो हम डिस्काउंट देखें तो लगभग बारह रुपये नब्बे पैसे का डिस्काउंट है, तो लगभग अड़तीस परसेंट के यहाँ पर डिस्काउंट दे रही है कंपनी अपने जो है एग्जिस्टिंग एलिजिबल शेयर धारक को है उनके लिए।
कंपनी के फाइनेंशियल देखें तो मार्च 2022 में जहां कंपनी का रेवेन्यू दस हज़ार आठ सौ छब्बीस दशमलव चार छः करोड़ का था, वहीं जो कंपनी ने प्रॉफिट रिपोर्ट किया था वो पाँच सौ बासठ दशमलव सात चार करोड़ का किया था। उसके बाद मार्च अगर हम 2023 में देखें तो यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू घटकर नौ हज़ार नौ सौ बारह दशमलव तीन तीन करोड़ का रह गया और यहाँ पर कंपनी ने लगभग 28 करोड़ का यानी कि सत्ताईस दशमलव आठ चार करोड़ का जो है लॉस रिपोर्ट किया था। बट अगर हम ट्रेलिंग 12 मंथ का देखें तो कंपनी ने काफ़ी स्पीडी रिकवरी की है। अगर हम टीटीएम यहाँ पर इनका देखें तो रेवेन्यू जो आता है वो लगभग आठ हज़ार तीन सौ अट्ठाईस दशमलव आठ हज़ार तीन सौ अट्ठाईस करोड़ का है और वहीं पर प्रॉफिट जो है वो लगभग 422 करोड़ का है। तो डेफिनेटली इस साल जो है कंपनी एक अच्छा रिजल्ट पेश कर सकती है। तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए जो इस कंपनी को भली भांति जानते हैं इन्वेस्टर, वो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए जो है अपना पैसा पार्क करते देखे जा सकते हैं। बट ये किसी भी प्रकार का रिकमेंडेशन नहीं है, तो किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप जो है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेकर ही इन्वेस्टमेंट करें। आशा करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you.